Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ रवा मावा की गुजिया की रेसिपी, क्योंकि त्यौहार आने वाला है, होली है, तो सबके घर में कुछ ना कुछ बनेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैं आपको बता देती हूँ, इधर मैं मावा ली हूँ, ड्राई फ्रूट्स ली हूँ जिसको मैं कट कर ली थी, और रवा ले ली हूँ मैं इधर, और पाउडर शुगर ले ली हूँ जिसको मैंने पीस लिया था, और कुछ इलायची ले ली हूँ। और इधर मैं मोयन के लिए ली हूँ तेल, तो आप इसकी जगह घी भी ले सकते हो। और इधर मैं ले ली हूँ दो कप मैदा। तो इसको हम सबसे पहले तो इधर डो लगा लेंगे। तो इधर मैदा लिए हैं, मैदा में हम डाल देंगे ये तेल, तो बीच में हम रिफाइंड ऑयल ली हूँ मैं इसको। तो इधर आप घी भी ले सकते हो, घी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसमें अब हमको पहले तो इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से, जिससे मोयन हमारा जो ना बहुत अच्छा परफेक्ट होना चाहिए, जिससे हमारी जो गुजियाँ हैं ना बहुत ही खस्ता बने। तो ये देखिए ऐसा मुट्ठी बांध के देखेंगे ना तो ऐसा बंध रहा है, इसका मतलब मोयन सही है हमारा। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी लेके एक सख्त डो लगाएंगे, मतलब जो पूड़ी से थोड़ा सा टाइट हमें डो लगाना है, जिससे क्या इधर ना हमें परथन या तेल लेके नहीं बेलना है, बस ऐसे ही हमें डो लगाना है टाइट। तो इधर लगा ली हूँ मैं, अब ढक के इसे रख देती हूँ गीले कपड़े से। अब इधर हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए हम एक स्पून ले लिए हैं घी, और इसको रवा को हम अच्छे से भून लेंगे कुछ मिनट के लिए। तो रवा हमारा अच्छा भुन गया है, अब देख रहे हो कलर चेंज हो गया है, तो इसको अब निकाल लेंगे। इधर मैं एक बोल ले लेती हूँ, इसी में हम स्टफिंग को डालेंगे पूरा। इधर पाउडर शुगर ले लेती हूँ मैं एक कप, और इधर ये सूजी जो है रवा है इसको भी डाल देंगे इसमें। अब इसी पैन में मैं ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करूँगी। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं इधर काजू, बादाम और पिस्ता ले ली हूँ, इसको मैं बारीक कट कर ली हूँ, मतलब थोड़ा बड़े साइज़ में कट की हूँ। उसके बाद इसको भी थोड़ा सा हम भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए। अब इसी पैन में हम डाल देंगे मावा, तो मावा को भी थोड़ा सा हम भून लेंगे, वैसे तो भुना ही है बट थोड़ा और भून लेंगे हम। तो ये देखिए बहुत ही मतलब ये पिघल रहा है, तो भुन गया है। इसको भी हम निकाल लेते हैं और इसको इसमें हम मिला देंगे इलायची पाउडर, और ये मैं दाल पाउडर है जिसको जिंजर पाउडर भी बोलते हैं, कुछ लोग नहीं जानते हैं सूट पाउडर, तो इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब ये देखिए इसको हम थोड़ा साइड में रख देते हैं जब तक ये ठंडा हो जाएगा। और इधर हमारा डो भी अच्छा फूल गया है, सेट हो गया है, तो इसको हम थोड़ा सा मसल लेते हैं। और इधर हम एक लोई ले लेंगे, ऐसे एक बड़ी सी लोई लेंगे और इसको हम बेल लेंगे पतली करके, जैसे हमारी चकली है ना उसी के बराबर हम इसको बेल लेंगे। और इधर हम कट कर लेंगे गिलास या कटर जो भी आपके पास है। तो इसे कट करने के बाद मैं इधर गुजिया की सेप मैं दूसरी तरह थोड़ा बनाने वाली हूँ, क्योंकि मैं वैसे गुजिया जो नॉर्मल बनते हैं ना वैसा मैं बना चुकी थी, तो मैं सोची चलो ऐसे इस तरह बनाते हैं। इसको क्या बोलते हैं, चंद्रकला कुछ करके बोलते हैं, उसी सेप में बनाऊँगी। बस चाशनी वाला नहीं बना रही हूँ मैं, जो ऊपर से चाशनी करते ना वैसा नहीं।
तो इसमें देखो मैं एक स्पून स्टफिंग भर लूँगी और उसके बाद पानी लगा दूँगी मैं साइड से, इससे अच्छे से ये चिपक जाए और अपन फ्राई करें तो ये खुले नहीं। और जो दूसरा वाला जो पूड़ी है ना, उसको हम ऊपर से लेके ऐसे उंगली से ऐसे दबाते हुए और अच्छे से हम चिपका देंगे। उसके बाद इसमें हम अब डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये देखो कैसे हमें बनाना है, आप देख रहे हो ऐसे करके हम दबाते जाएँगे साइड से, तो बहुत ही अच्छी सी डिज़ाइन बन जाती है। तो अगर आपके पास इसका सांचा हो तो आप उससे भी बना सकते हो। तो मैं ऐसे ही बना लेती हूँ, बहुत झटपट से बन जाता है, मुझे अच्छा भी लगता है ऐसा बनाना। तो ये देखिए मैं ऐसे ही बना ली हूँ, तो बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। तो मैं सारे ऐसे ही बना लेती हूँ और कुछ मैं वैसे भी बना लूँगी जो नॉर्मल अपन गुजिया बनाते हैं ना वैसा। तो ये देखिए, और एक ऐसा बना ली हूँ मैं, मतलब तो इधर हमारा तेल हल्का गर्म हो गया है, ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। पहले तो हम दो डाल के देख लेते हैं कि फ्राई हो रहे हैं अच्छे से, फट तो नहीं रहे हैं। तो ये देखो फ्राई हो रहे हैं, फट नहीं रहे हैं, तो इसमें और हम डाल के फ्राई कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से हमें फ्राई करना है, गोल्डन कलर का हो जाए। और इसको हम पलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे और गैस को एकदम मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से सेक गए हैं, फ्राई हो गए हैं। निकाल लेते हैं हम इनको और भी फ्राई कर लेंगे हम। तो I hope friends आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को लाइक करना। ओके फ्रेंड्स, एडवांस में happy Holi friends. Okay bye, take care.